नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग चर्चा करेंगे आषाढ़ माह तो चल ही रहा है और सावन मास का हिंदू धर्म में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। तो सावन मास कब से प्रारंभ हो रहा है और इसमें पड़ने वाले चारों जो सोमवार हैं वो कब पड़ रहे हैं, इन सब बातों पर हम चर्चा करेंगे। कहते हैं कि सावन महीने में भगवान शिव पृथ्वी का भ्रमण करते हैं और इसी मास में देवशयनी एकादशी पड़ती है, जिस दिन माना जाता है कि श्री हरि योग निद्रा में चले जाते हैं और पृथ्वी के संपूर्ण देखरेख का कार्य भगवान शिव पर आ जाता है। इसलिए ये माह भगवान शिव का प्रिय माह है और इसमें पूजा पाठ करने से मनुष्य की सारी सारी मनोवांछित इच्छाएं पूरी होती हैं। इस बार सावन पच्चीस जून पच्चीस जुलाई से शुरू हो रहा है। श्रावण श्रावण मास को सावन मास भी कहा जाता है। सावन मास भगवान शिव का प्रिय मास माना जाता है। चलिए सुनते हैं कब से शुरू हो रहा है। पच्चीस जून दो हज़ार इक्कीस शुक्रवार से आषाढ़ मास का आरंभ हो चुका है। आषाढ़ मास के बाद सावन मास आता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार सावन मास को पांचवा मास माना गया है। सावन मास को सावन का महीना भी कहा जाता है। सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित है। सावन के महीने में सोमवार का विशेष महत्व बताया गया है। शिव भक्त सावन के महीने का इंतजार करते हैं और सावन के महीने में शिव की पूजा का विशेष पुण्य माना जाता है। इसी माह में कांवड़ यात्रा भी आयोजित की जाती है। सावन का महीना हिंदू पंचांग के अनुसार पच्चीस जुलाई से आरंभ हो रहा है और इसका इसकी समाप्ति बाईस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को होगी। सावन का पहला सोमवार कब है? सावन मास का पहला सोमवार छब्बीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को है और सावन का अंतिम सोमवार सोलह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को है। सावन मास का चलिए सिलसिलेवार ढंग से बता देती हूँ आपको कि सावन मास में जो इस बार चार सोमवार पड़ने वाले हैं और वो किस किस दिन पड़ेंगे। सावन का पहला सोमवार छब्बीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस, सावन का दूसरा सोमवार दो अगस्त दो हज़ार इक्कीस, सावन का तीसरा सोमवार नौ अगस्त दो हज़ार इक्कीस और सावन का चौथा सोमवार सोलह अगस्त दो हज़ार इक्कीस। सावन में शिव पूजा का क्या महत्व है? सावन के महीने में शिव पूजा का विशेष महत्व बताया गया है। मान्यता है कि सावन के महीने में भगवान शिव माता पार्वती के साथ पृथ्वी का भ्रमण करते हैं और अपने भक्तों को आशीर्वाद प्रदान करते हैं। इस माह में सोमवार को व्रत रखने से जीवन में आने वाली दिक्कतें दूर होती हैं, सुख समृद्धि प्राप्त होती है, दाम्पत्य जीवन सुखद होता है और विवाह संबंधी परेशानियां भी दूर होती हैं।
जो भी व्यक्ति उपासना के लिए, भगवान शिव की उपासना के लिए जो सबसे उत्तम महीना माना जाता है वो सावन है। मान्यता है कि इस महीने में जो भी भक्त श्रद्धा भाव से भगवान शिव की उपासना करता है उनकी सभी मनोकामनाएं भगवान शिव पूरी करते हैं। सावन का महीना भगवान शिव को बेहद प्रिय होता है, इसलिए शिव भक्त इसी महीने में कांवड़ लेकर जाते हैं और उस कांवड़ में भरे गंगा जल से शिव जी का अभिषेक करते हैं। सावन का महीना धार्मिक दृष्टि से भगवान शिव को समर्पित है। सावन मास के सोमवार का व्रत रखने से मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं, इसलिए सावन सोमवार व्रत का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो वीडियो कृपया ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और आप सभी भक्तजनों को सावन मास की।